हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो लोग फीटर हैं और कुवैत में जॉब करने के लिए इंटरेस्टेड हैं। अगर इंटरेस्टेड हैं तो उनको इन सब बातों को जान लेना चाहिए कि कुवैत में फीटर का काम कैसा होता है, जॉब का कंडीशन कैसा है, सैलरी कितनी मिलती है। अगर आपको इन सब चीज़ों के बारे में जानना है तो आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा। बट आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर साथ में घंटी का बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आपको वर्कर से रिलेटेड वीडियो मिलती रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप कुवैत में फीटर की जॉब करना चाहते हैं तो सबसे ज़्यादा मैटर करने वाली बात है कि आप किस टाइप के फीटर हैं। स्ट्रक्चर फीटर हैं कि पाइप फीटर हैं। पाइप फीटर हैं तो इसमें चिल्ड वाटर का पाइपिंग आता है, फायर फाइटिंग का जो पाइपिंग होता है वो भी आता है, प्लम्बर का पाइपिंग होता है वो भी आता है, ये पाइप फीटर में आता है। अगर आप स्ट्रक्चर फीटर हैं तो जैसे किसी चीज़ की ड्राइंग रहेगी, ड्राइंग के हिसाब से आपको उस चीज़ को बनाना रहता है। तो जब आप काम किए रहेंगे, आपको प्रैक्टिकल और थ्योरी नॉलेज रहेगा, तभी आप ये सब कर सकते हैं। इस टाइम क्या हो रहा है कि जैसे अपने गांव में क्या हो रहा है कि जो लड़के हैं अभी जो दस या बारह तक पढ़े हैं, उसके बाद आईटीआई में नाम लिखा दे रहे हैं, ठीक है, फीटर से आईटीआई में नाम लिखा दे रहे हैं, उसके बाद घूम रहे हैं, जाके क्लास भी नहीं कर रहे हैं, कहीं काम भी सीख नहीं रहे हैं। बस वो ये सोच रहे हैं कि मैं आईटीआई कर लूँगा और आईटीआई की डिग्री लेकर विदेश जाऊँगा तो हमको अच्छी सैलरी मिलेगी और अच्छी कंपनी में जॉब मिल जाएगी। तो गाइस, ये सबसे बड़ी भूल है, ठीक है। आप जहाँ भी जाएंगे आपको इंटरव्यू देना पड़ेगा, हर जगह कंपटीशन है, ठीक है। चाहे आप कुवैत आते हैं, दुबई आते हैं, सऊदी जाते हैं या अपने इंडिया में ही कहीं जाते हैं, तो आपको हर जगह इंटरव्यू पास होना पड़ेगा, तभी आपको जॉब मिलेगी और अच्छी सैलरी मिलेगी, ठीक है। तो अपने इंडिया में जब ऐसा सिचुएशन है तो आप समझ लीजिए कि कुवैत में कैसा रहेगा। तो अगर आप फीटर हैं और अब कुवैत में जॉब करना चाहते हैं, आईटीआई किए हुए हैं, तो आईटीआई के साथ साथ प्रैक्टिकल नॉलेज भी लीजिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हमारे पास आईटीआई की डिग्री है तो मैं अपनी डिग्री दिखाऊंगा तो हमको जॉब मिलेगा। आपको यहाँ पे जॉब करने के लिए यहाँ पे आपका इंटरव्यू होगा, उसके बाद ही आपको जॉब मिलेगा, ठीक है। तो इस समय जो लड़के हैं आईटीआई कर ले रहे हैं, सोच रहे हैं कि बस मेरे पास तो आईटीआई की डिग्री है, मैं कहीं भी जाकर जॉब कर सकता हूँ, तो ऐसा यहाँ पे कतई नहीं है। अगर आपको कुवैत या दुबई में जॉब करना है फीटर का, तो आपको प्रैक्टिकल के साथ साथ आपको थ्योरी का नॉलेज भी होना चाहिए, तभी आपको अच्छी सैलरी मिलेगी। नहीं तो यहाँ पे हेल्पर फ्रेशर में आ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो गाइस, वाकई में कुवैत में फीटर की जॉब करना चाहते हैं तो थ्योरी के साथ साथ प्रैक्टिकल का नॉलेज लेकर के आइए। उदाहरण में आपको समझा दे रहा हूँ, जैसे किसी की उंगली टूटी हुई है, वो हॉस्पिटल में जाएगा तो उस उंगली को कंपाउंडर नहीं सही कर पाएगा। उस उंगली को सही करने के लिए डॉक्टर की ज़रूरत पड़ेगी। तो डॉक्टर कैसे सही करेगा? डॉक्टर के पास थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल का नॉलेज है, तब वो सही कर पाएगा। और जो कंपाउंडर है उसको थ्योरी का नॉलेज है लेकिन तो प्रैक्टिकल जानकारी नहीं है, वो अभी सीख रहा है, फ्रेशर में है, ठीक है। तो उसी तरह सेम टू सेम अगर आप आईटीआई किए हुए हैं तो आपको थ्योरी का नॉलेज है। और अपने तरफ इस समय क्या हो रहा है कि नाम लिखा के सब छोड़ दे रहे हैं और जो लोग पढ़ रहे हैं उनको थ्योरी का नॉलेज है, प्रैक्टिकल मालूम नहीं है। तो आप कहीं पे काम करने के लिए जाएंगे तो आपको थ्योरी के साथ साथ आपका प्रैक्टिकल का नॉलेज होना चाहिए, तभी आप काम कर पाएंगे, ठीक है। तो आप आईटीआई किए हुए हैं, बहुत ही अच्छी बात है। उसके साथ साथ आप एक साल या दो साल काम कर लीजिए, आपको पूरी जानकारी हो जाएगी, ठीक है। तो अगर आपके पास जानकारी नहीं रहेगी, आपके पास आईटीआई की डिग्री रहेगी, अगर जिसके पास आईटीआई की डिग्री नहीं रहेगी, बस काम की जानकारी रहेगी, तो वो आपसे ज़्यादा पैसा कमाएगा। तो आपकी आईटीआई की डिग्री कोई काम की नहीं है, ठीक है। तो गाइस, जो कुवैत में प्रेजेंट टाइम में फीटर को सैलरी मिलती है, जैसे अगर आप आईटीआई किए हैं प्लस आपके पास प्रैक्टिकल जानकारी है, तो किसी कंपनी में जाएंगे तो डेढ़ सौ प्लस सैलरी मिलेगी, डेढ़ सौ दिनार, ठीक है। डेढ़ सौ दिनार का मतलब हो गया कि आप एक के डी का दो सौ तिरसठ रुपये होता है, आप कैलकुलेट कर लीजिए कितना होगा। प्लस बीस के डी कंपनी अलग से खाने के लिए देती है और जो बेनिफिट होती है वो कुवैत लेवल लॉ के तहत प्रोवाइड कराती है। बहुत सी कंपनी खाने खाना देती हैं तो पैसा नहीं देंगी और खाना नहीं देंगी तो वो पैसा देंगी। और जो भी इंश्योरेंस, मेडिकल, ट्रेवल्स वगैरह होता है, एकोमोडेशन, ट्रांसपोर्टेशन, सब कंपनी प्रोवाइड कराती है। अगर आप फ्रेशर में जाते हैं तो फ्रेशर में आपको सौ, एक सौ दस के डी मिलेगा आईटीआई फ्रेशर में, ठीक है। अगर आपके पास कोई डिग्री नहीं है, बस प्रैक्टिकल जानकारी है, और जो लोग तीन या चार साल काम किए हैं तो उनको थोड़ी बहुत तो जानकारी ज़रूर रहेगी ड्राइंग के बारे में, ठीक है। तो उसमें जो सैलरी मिलती है एक सौ चालीस, एक सौ पैंतालीस के डी भी उसमें भी मिलती है, यानी कि सेम सेम सैलरी मिलती है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप स्ट्रक्चर फिटर हैं, स्ट्रक्चर फिटर की जैसे आपको पूरी जानकारी है, जैसे ये हमारे पीछे आप देख रहे हैं, जैसे इस ये सब कुछ ड्राइंग से बना हुआ है। तो जैसे अगर आपको कोई चीज़ तैयार करना है, उसका ड्राइंग आपको दे दिया जाएगा कि आप इस ड्राइंग के बेस पे उस सामान को तैयार कीजिए। तो जब आपको जानकारी रहेगी तभी आप तैयार करेंगे, ठीक है। तो उसमें जो सैलरी मिलती है एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी दिनार मिलती है, यानी कि के डी मिलती है, ठीक है। तो अगर आप स्ट्रक्चर फिटर हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। पाइप फिटर हैं तो भी अच्छी बात है, जैसे प्लम्बर का काम हो गया, चिल्ड वाटर का काम हो गया, फायर फाइटिंग का काम हो गया। तो यहाँ पे plumber, chilled water, fire fighting का काम बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। यही सब मेन है। अगर फायर का काम नहीं होगा तो बिल्डिंग में जो आग लगती है वो काम नहीं करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे फायर फाइटिंग का काम बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन तो एक बात है कि यहाँ का जो काम है आराम का भी है और मेहनत का काम है, ठीक है। स्टार्टिंग में जब मतलब कंस्ट्रक्शन चलता रहता है, शुरू रहता है, तो उसमें आपको ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है। जैसे कंस्ट्रक्शन समाप्ति की ओर चलेगा आपको आराम मिलता जाएगा। कहीं कहीं धूप में भी काम करना पड़ता है, कहीं छाँव में भी काम करना पड़ता है। तो जो जैसी मतलब जिसका किस्मत होता है उसको काम वैसा मिलता है। तो आप देख लीजिए कि कितना अच्छा नज़ारा है यहाँ का, व्यू देखिए, ठीक है। पूरा बिल्डिंग फाइनल है, कितना अच्छा व्यू है देखिए।
तो गाइस उम्मीद करता हूँ कि हमारी जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। कई साथी कमेंट्स कर रहे थे कि भाई फीटर के बारे में बताइए, ITI Fitter के बारे में बताइए, जिनके पास कोई डिग्री नहीं है उसके बारे में बताइए। तो गाइस अगर आपके पास डिग्री नहीं है, कोई डिप्लोमा नहीं है, बस आपके पास प्रैक्टिकल जानकारी है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप अच्छा पैसा कमा सकते हैं। और जॉब की बात करते हैं कि आपको जॉब कैसे मिलेगी। आप लोग बोलते हैं कि बस वीडियो बनाते हैं, जॉब के बारे में नहीं बताते हैं। तो गाइस मैं अभी कल अपने Instagram पे ऑलरेडी जॉब के बारे में पोस्ट किया है, आप लोग देख सकते हैं। इंटरव्यू आठ तारीख को है, ग्यारह तारीख को है, बारह तेरह तारीख को इंटरव्यू है। आप लोग जाना चाहते हैं तो जाके देख सकते हैं। ठीक है, ओमान का है, सऊदी का है और कुवैत और दुबई का था वो ख़त्म हो गया, फिर आएगा तो मैं फिर अपलोड करता रहूँगा। तो गाइस नमस्कार, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई नई जानकारी के साथ। जय हिंद।